नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Dr Rajiv Sharma, मैं हूँ Psychiatrist, पार्ट टाइम शौकीन हूँ भागने का। तो आज हम बात करेंगे भागने की, और भागने में एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, न्यूट्रिशन। खासकर जब हम पाँच या दस किलोमीटर की सीमा को पार करते हैं और इक्कीस किलोमीटर प्लस जो कि हाफ मैराथन है, बयालीस किलोमीटर प्लस जो कि फुल मैराथन है, और इवन कुछ लोग जो हैं, मेरा भी ड्रीम है जब मैं पूरा कर पाऊँगा तब देखते हैं अगले कुछ महीनों में कि अल्ट्रा मैराथन कोई भी डिस्टेंस जो बयालीस किलोमीटर से ऊपर हो, जो कि पचास किलोमीटर से लेकर अस्सी सौ तक हो सकता है, या इवन दो सौ, दो सौ तेरह भी होता है, डेथ वैली मैराथन, खैर तो वो तो बहुत ज़्यादा हो गया जो भी है। तो फिलहाल हम बात करेंगे न्यूट्रिशन के बारे में। आ, वीडियो बनाने का मेन मकसद ये नहीं था कि मैं एक्सपर्ट हूँ, टू बी ऑनेस्ट न्यूट्रिशनिस्ट हूँ या मैं रनिंग एक्सपर्ट हूँ। मेन मकसद यही था कि हिंदी में वीडियोस मिलते नहीं हैं, तो काफ़ी सारे फ्रेंड्स जो मेरे साथ भागते हैं और जो कंफर्टेबल नहीं है इंग्लिश में, तो और ख़ासकर क्या होता है, हम जितनी मर्जी इंग्लिश बोलें बट हम बात तो अपनी मदर टंग में ही करना चाहते हैं। तो मेरी एक हम्बल अटैम्प्ट है कि जितनी भी जानकारी मैंने इकट्ठी की है यूट्यूब के माध्यम से, बुक्स पढ़ने के माध्यम से, मेरा अपना एक्सपीरियंस तो बहुत छोटा हो जाएगा, बट जो भी मैंने इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है बीइंग ए डॉक्टर, थोड़ा रिसर्च करने की मेरी टेंडेंसी है, तो उसके बारे में आपसे मैं जनरल टिप्स शेयर करूँगा। And I put a disclaimer, I am not an expert. आपको कभी भी अगर कोई प्रॉब्लम लगती है या मेरी बात से आप सहमत नहीं हैं तो आप बिल्कुल सही हो सकते हैं और आप अपने डाइटिशियन के पास उसके बारे में जा सकते हैं, किसी और एक्सपर्ट के बारे में जा सकते हैं। आ, पहले तो हम बात करेंगे जिस दिन आपने भागना है। असल में मैराथन भागने में या हाफ मैराथन की ट्रेनिंग में या इवन पाँच या दस किलोमीटर में भी स्टेप बाय स्टेप होता है। मतलब जैसे आप हफ्ता मान लीजिए तो हफ्ते में अब बोला जाता है कि हफ्ते में अगर आप पाँच दिन ही भागें तो बेटर है, आप पाँच दिन से ज़्यादा ना भागें और कम से कम तीन दिन भागें। छः या सात दिन के लिए मैं डिस्करेज नहीं करना चाहता किसी को, कोई अगर भागना चाहता है, बट अगर कोई नया भाग रहा है तो ज़्यादा भागने से उसमें गड़बड़ हो सकती है बजाय फ़ायदा होने के। वो हम अगले एक वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इंजरी फ्री कैसे भागते हैं, और मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे खुद इंजरीज हुई हैं। फिलहाल हम फोकस न्यूट्रिशन पे ही करते हैं। सबसे पहले हम फोकस करते हैं कि मान लीजिए आप सिर्फ पाँच या दस किलोमीटर भागते हैं। अगर आप पाँच या दस किलोमीटर भागते हैं तो आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है न्यूट्रिशन पॉइंट ऑफ व्यू से, because हमारी बॉडी इतनी तो बनी है कि अगर आपकी हेल्थ ठीक है, आपको कोई हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, आपको कोई ब्लड प्रेशर नहीं है, आपको कोई शुगर नहीं है, और आपकी उम्र जो है तीस साल से नीचे है और सब कुछ बढ़िया है, तो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स कोई ख़ास प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए पाँच से दस किलोमीटर भागने में। पाँच किलोमीटर भागने में लगभग लोगों को तीस से चालीस मिनट का समय लगता है और दस किलोमीटर भागने में कुछ भी ती पैन, कुछ लोग तो तीस चालीस में भी भाग लेते हैं, बट अगर पचास साठ मिनट या सत्तर अस्सी मिनट भी लगते हैं तो कोई बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जैसे ही आप उससे थोड़ा आगे जाते हैं, पंद्रह किलोमीटर, बीस किलोमीटर, पच्चीस, तीस, चालीस, तो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं। क्योंकि शुरू शुरू में जिन लोगों ने मुझे मोटिवेट किया था हाफ मैराथन भागने के लिए, बाद में फुल मैराथन भागने के लिए, तो वे बोलते थे कि हाफ मैराथन और फुल मैराथन बिल्कुल डिफरेंट है। तो मैं उस बात को समझ नहीं पाता था, जो कि अब मैं समझ पाता हूँ। अब क्या मैंने समझा वही मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक बात तो ये है कि जब हम 90 मिनट से ज़्यादा भागते हैं, इसका मतलब 10 किलो, 10 किलोमीटर से तो ऊपर चले गए हम, तो उसमें हमारे शुगर कम हो जाती है बॉडी की, जितनी भी शुगर होती है पूरे दिन के लिए वो ख़त्म। सॉल्ट कम हो जाता है, तो इसलिए हमें सॉल्ट और शुगर तो चाहिए चाहिए। तो कुछ चीज़ें तो हमें करनी है जो भागने से थोड़ी देर पहले, भागने के समय और भागने के बाद। तो सबसे पहले तो हम उसी पे फोकस करेंगे, जिस दिन हम भाग रहे हैं उस दिन हमें क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले हमें ये करना चाहिए कि भागने से हो सके तो घंटा पहले ही हम सौ, तीन सौ क्या, सौ से दो सौ किलो कैलोरीज के आसपास ले लें, या दो घंटे हैं हमारे पास भागने के लिए, जैसे कोई शाम को भागता है तो अगर 300 कैलोरीज तक भी वो आराम से कंफर्टेबली ले सकता है। और जो रनर्स हैं उनको कार्बोहाइड्रेट्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है, लगभग 55% जो खाना है वो कार्बोहाइड्रेट होना चाहिए, आ, और लगभग 25% के आसपास पच-, जो है वो प्रोटीन्स होने चाहिए, और 15% के आसपास जो है, आ, जो फैट्स होना चाहिए, 2-4% ऊपर नीचे चल सकता है। आ, ल-, क्योंकि यूजली जो डाइटिंग करते हैं लोग उसमें कार्बोहाइड्रेट्स को काफ़ी कम कर देते हैं। कार्बोहाइड्रेट मतलब रोटी और ये सब चीज़ें, ब्रेड, ये सब चीज़ें आ जाएंगी इसमें कार्बोहाइड्रेट्स में, या फ्रूट्स आ जाएंगे, शुगर्स आ जाएंगी हमारी। तो कार्बोहाइड्रेट्स की ज़्यादा ज़रूरत होती है, because जब हम भागते हैं तो हमें ग्लूकोज की ज़रूरत होती है। तो एक तो भागने से एक घंटा पहले ही कुछ खाना चाहिए। अगर आप सुबह भागते हैं तो भी कोशिश ये होनी चाहिए कि सुबह उठते ही आप जैसे बादाम खा लें या काजू खा लें या अखरोट खा लें, साथ में हनी ले लें, या आप दही और हनी ले लें और दही और फ्रूट्स ले लें, तो वो डाइजेस्ट भी जल्दी हो जाएंगे आधे एक घंटे में, और उसके बाद आप भागने जा सकते हैं। जब आप भागने जाते हैं already when you are running, और जैसे आपने डिसाइड किया कि मान लीजिए आज मुझे 15 किलोमीटर भागना है या 20 किलोमीटर भागना है, तो कॉमन प्रॉब्लम क्या होती है, लोग ना टाइम नहीं ख़राब करना चाहते पानी पीने में या सॉल्ट की को लेने में या कुछ खाने में, तो that is not a good idea. Because personally जो है अभी जो मैंने हाफ मैराथन भागी थी एयरटेल की, उसमें एक, uh, जो फीमेल थी, she was running very fine और सडनली वो 3 किलोमीटर्स पे कोलैप्स हो गई, जिसको हिटिंग the wall बोलते हैं हाफ मैराथन या मैराथन की भाषा में, कि आपको अचानक ही आप कोलैप्स हो जाते हैं। यूजुअली I can't say उनमें क्या रहा होगा, बट यूजुअली जो पहली पॉसिबिलिटी बनती है वो यही बनती है कि उनका शुगर और जो, जो सॉल्ट है या वाटर है जो उसकी कमी होने की वजह से मसल्स एकदम क्रैम्प करती हैं, मतलब रुक जाती हैं और वो आदमी गिर जाता है। तो इसलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि इससे पहले कि आपको प्यास लगे, आप नियम से ही हर 30 मिनट के बाद थोड़ा सा पानी पी लें।
और उस पानी में अगर शुगर या सॉल्ट या उस तरह की चीज़ें हैं एनर जैसे एक जेल आता है, जैसे कि ये एनर्जो जेल आता है, या आप कंजवी भी बना सकते हैं, नमक चीनी की ज़रूरी नहीं है आपको कोई जेल ही ख़रीदना है। अगर आप नींबू पानी भी ले जाते हैं चीनी और नमक डाल के, और चीनी नहीं लेना चाहते तो हनी डाल के ले जाते हैं, तो that is a very good idea because उससे हमें ग्लूकोज मिलेगा, इंस्टेंट ग्लूकोज मिलेगा। और ऐसा हमें करते रहना चाहिए जब तक हम भागते हैं, चाहे हम आधा घंटे भागें, एक घंटा भागें, दो घंटे भागें, क्योंकि जब हम ऐसा लगातार करते रहते हैं तो हमारी बॉडी को वो कैलोरीज जो बर्न हो रही हैं वो मिल रही हैं। Because लगभग एक घंटा भागने में आपकी स्पीड पे डिपेंड करता है, 300 से 600 किलो कैलोरीज आप बर्न कर सकते हैं। हाई इंटेंसिटी भाग रहे हैं या लो इंटेंसिटी भाग रहे हैं तो लगभग हमें डेढ़ सौ, दो सौ या तीन सौ किलो कैलोरीज ले भी लेनी चाहिए जब जिस दिन हम लंबा भाग रहे हैं। दस किलोमीटर भाग रहे हैं, आप नहीं लेना चाहते मत लीजिए, लेकिन आपको ज़रूर लेनी चाहिए। उसके बाद जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ जो मुझे पता थी लगी, जो मुझे पहले बिल्कुल नहीं पता थी, वो ये थी कि भागने के बाद हमारी बॉडी जो है इंसुलिन सिक्रीट करती है, जिसकी वजह से हमें शुगर की डिमांड होती है। और क्योंकि हम इतनी फिजिकल एक्टिविटी करते हैं तो हमें प्रोटीन्स की डिमांड होती है, और ये डिमांड हमें 30 से 60 मिनट में भागने के बाद पूरी कर लेनी चाहिए। इसका मतलब भागने के बाद घर जाएं, नहाएं और सीधा खाना खाएं। ऐसा नहीं कि खाने में टूट पड़े, लेकिन उसमें शुगर कंटेंट होना चाहिए, आ, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स होने चाहिए, जो कि शुगर हमें चपाती से भी मिल सकती है, राइस से भी मिल सकती है, और प्रोटीन्स भी होने चाहिए, जैसे पनीर भी हो सकता है या सोयाबीन हो सकती हैं, या बाकी अगर कुछ लोग मीट खाते हैं तो वो मीट भी खा सकते हैं। तो वो 30 से 60 मिनट के विंडो में कर लेना चाहिए, मतलब एक घंटे से ज़्यादा डीले नहीं करना चाहिए, because एक घंटे से अगर आपने ज़्यादा डीले कर दिया तो वो मसल्स जो हैं उतनी ताकतवर नहीं हो पाएंगी जितनी ताकत उनको चाहिए। तो इसका मतलब अगर हम दो घंटे भागने का प्लान बना रहे हैं या हम 20 किलोमीटर या उससे ज़्यादा का प्लान बना रहे हैं या इवन 15 किलोमीटर का प्लान बना रहे हैं, तो हमें ये भी ध्यान रखना है कि हमने सुबह जब भागना शुरू किया उससे पहले क्या खाया, या दिन में भागते हैं तो उससे दो या तीन घंटे पहले क्या खाया, और उस टाइम क्या खा रहे हैं जब हम भाग रहे हैं, और भागने के बाद भी हमें कुछ ना कुछ खाना ही है। और इंटरेस्टिंग बात एक और भी है न्यूट्रिशन में, काफ़ी सारे लोग इसलिए रनिंग स्टार्ट करते हैं कि वो वेट लूज़ करना चाहते हैं, बट सरप्राइजिंगली मैं भी उनमें से एक हूँ। मुझे लगभग दो साल हो गया अब एक्सरसाइज करते हुए प्रॉपरली, और एक साल हो गया ढंग से भागते हुए, लेकिन फिर भी मेरा सिर्फ पाँच किलो वज़न ही लूज़ हुआ है, जो कि हार्डली आधा किलो भी नहीं बैठता एक महीने का। और वो भी इसलिए लूज़ नहीं हुआ क्योंकि मैं भागता हूँ, वो इसलिए लूज़ हुआ क्योंकि अल्टीमेटली फ्रस्ट्रेशन में आपको खाना ही कम करना पड़ता है। शुरू में हमें लगता है, या बहुत सारे लोगों को लगता है, और मैंने बहुत सारे लोगों से मिला भी हूँ अपने जानने वाले दोस्तों से जो भागते हैं, कि जब उन्होंने भागना शुरू किया उसके दो चार महीने बाद उनका तीन चार किलो वज़न बढ़ गया, कम नहीं हुआ।
बढ़ गया। उसका रीज़न क्या है कि लाइसेंस टू किल मिल जाता है लोगों को कि अब हम भाग रहे हैं, अब हम कुछ भी खा सकते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप भाग रहे हैं तो आपने ये सोच के तो नहीं भागे थे कि आपको फ्रूट्स खाने होंगे, वेजिटेबल्स खाने होंगे और आपको रात को हल्का खाना खाना होगा और ज़्यादा हैवी नहीं खाना होगा, बट करना अल्टीमेटली यही करेगा पड़ेगा अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं। अगर आपको लगता है कि आप एक्सरसाइज कर लेंगे, और इंटरेस्टिंग बात क्या है, जब आप रेगुलरली एक ही स्पीड पे भागते हैं और लगातार एक ही जैसा भागते हैं तो बॉडी और एफिशिएंट हो जाती है, वो और कम कैलोरीज का इस्तेमाल करती है। तो अगर आपको वेट लॉस करना होगा, या तो आपको डिस्टेंस बढ़ाना पड़ेगा या कभी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी या स्ट्रैटेजी थोड़ी चेंज करनी पड़ेगी। तो इसके अलावा जो है रेगुलर खाने में भी आप डिनर ब्रेकफास्ट जैसे किंग्स की तरह करते हैं और लंच जो है क्वींस की तरह और डिनर जो है वो पुअर या प्रॉपर जो भी बोलते हैं उसकी तरह करना चाहिए, लाइट होना चाहिए। और भागने के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि न्यूट्रिशन के अलावा अलावा नींद भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप समय पे सो जाएं, क्योंकि ये भी देखा गया है कि जो लोग समय पे नहीं सोते उनको भूख ज़्यादा लगती है और वो फिर सुबह फ्रेश नहीं फील करते और आपको काफ़ी सारी चीज़ें सेक्रीफाइस भी करनी पड़ सकती हैं, लेट नाइट पार्टीज़ और लेट नाइट शादियों में खाना, हैवी खाना, स्पाइसी खाना, क्योंकि जब आप दो या तीन घंटे के लिए भागेंगे और आपके पेट में कुछ गड़बड़ होती है तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है लोगों को। और आप नहीं चाहेंगे कि अगर आपने प्लान किया है कि मैं आज एक लॉन्ग डिस्टेंस रन करूँगा और बीच में ही आपको ब्रेक करना पड़े अपने मोशन की वजह से या बाकी प्रॉब्लम्स की वजह से। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही मेरी तरफ से, धन्यवाद, नमस्कार।